में तो उस फिल्म बनाने वालों से सिर्फ इतना जानना चाहता हूं क्या ये डõesकिन्टानावाल डीक कहते हैं। तरह तरह के जूट विखाए गए हैं बिल खसूस उस वक्त की हकूमत के बारे में हकीकत ये है कि जब ये वाकिये हुए जब कश्मीरी पंडित यहां से निकल गए उस वक्त फारूक अब्दुल्ला वजीरियाला नहीं था उस वक्त गवर्नर राज था जगमोहन साहब गवर् थी और वीपी सिंग की हकूमत के पीछे कौन खड़ा था बीजेपी बीजेपी हकूमत थी मरकज में जब कश्मीरी पंडित यहां से चले गए तो यह क्यों नहीं दिखाते हो आप पिक्चर में फारूक अब्दुल्ला को तो आप दिखाते हो लेकिन बीजेपी सिंग के पी सही कहा यहां सिर्फ एक कौम ने कुर्बानिया नहीं दी अगर कश्मीरी पंडित मरे हैं हमें उसका बेहत अफसोस है नहीं होना चाहिए था लेकिन क्या कश्मीरी मुसल्मान नहीं मरें क्या कश्मीरी सरदार नहीं मरें अगर यहां लोग घर से निकल गए बेघर हुए तो उसमें सब मजभब के लोग शामिल हैं मुसलमानों ने भी अपनी मकाने छोड़के कश्मीर छोड़के कुछ तो अभी तक वापस नहीं आए हमारे सिख भाई बहन वह भी चल चोड़के गए हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन भी छोड़के गए हमें असबात का अफसोस है और हम कहते हैं आप माहौल ऐसा बनना चाहिए कि ये वापस आएं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वो जो लोग ये पिक्चर बना रहे हैं वो इन लोगों की वापसी चाहते हैं शायद इस पिक्चर से वो चाहते हैं कि ये लोग हमेशा के लिए बाहर रहे हैं लेकिन हमार पे काइम है और उस जम्मू कश्मीर को हम दुबारा काइम देखना चाहते हैं नैशनल कॉन्फरेंस अभी आप देखिए ना मैं ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहूंगा क्योंके फिर खामखा मेरे वर्करों को तंग करना शुरू करेंगे हम अपनी जगे काइम हैं हम यहां जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए अपनी आवाज जो है वो बुलंद करने जम्मू कश्मीर के हकुक दुबारा हासिल करने के लिए हम अपनी लड़ाई लड़ रहें और लोगों के दर्मियान अपना तालमेल जो है उसको बनाए रखने में हम पूरी जो है अपनी कोशिशें जारी रख रहे हैं आना चाहिए उनको यहां आके आम लोगों से सुने तो शायद असलियत का उनको थोड़ा सा पता चल जाएगा सियासी माहोल तो गरमाया जा रहा है किस मकसद से गरमाया जा रहा है वो मैं कह नहीं सकता हूँ अब हमें तो जैसे मैंने कहा हमारी जिम्मेदारी तो सिर्फ नैशनल कॉन्फरंस तक है मेरी कोशिश और मेरे साथियों की कोशिश यही रहेगी कि हम जमात को मजबूत करें बाकी वजीर आजम साहब यहां आके क्या कहेंगे क्या करेंगे या अमिच्छा साहब क्या करेंगे उस पे हम नजर लगाय हुए बैठें ठीक यह सवाल पीएजीडी का है आप पीएजीडी के लीडरों से पूछे रहा है पूरे कौम को दुनिया घर में बजनाम करने की कोशिश की जा रही है कितना अफसोस आम कश्मीनी इस बात से खुछ नहीं है कि बत्ती साल पहले क्या हुआ आम कश्मीनी इस बात से खुछ नहीं है कि दोगा तो अपनी घरों से निगाव दिर्वानी के बात देजा रहा है लेकिन आम कश्मीनी ने भी इसमें कोई बोल अधा नहीं किया रहा है आज एक ताफुर मेहा करने की कोशिश की जा रही है कि साल एक कश्मीनी तो है वो फिरका परस्त है कि सारी कश्मीरी जो है वो दूसरे मजब के लोगों को बरदाश नहीं करते कोशिश की जा रही है कि दुनिया भर में तरश्मीरी जो है वो बज़रान हो अरे इससे हासी क्या होगा क्या ये करके हम लोगों के लिए रस्ता तयार कर रहे हैं जिनको घर वापस दाने की बात हो रही थी क्या ये करके हम लोगों की घर वापसी और ज्यादा आस्वान मुझा रहे हैं मुझे ज़र इस बाता है कि जो नफ़रत आज कश्विरी मुसल्मानों के खिलाफ पैदा की जा रही है हुआना खास्ता हुआना खास्ता हमारे जो बच्चे इस रियासे के भाव पढ़ ले हैं करें इसका हम्यादों को ना खुबत अपड़े 18, 20, 21, 22 सार के बच्चे उन्होंने कि तब जड़न नहीं लिया था जब यह आरात को रहे थे जब कुश्मी नहीं आज उनके मालाब के मेसेच आ रहे है कि मुझे बच्चों को वापस ना खास्ता है मुझे डर है कि हमारे बच्चों को निशाद गाए है कि अपने पड़ाद गाए है कि आपने प्रफार के लिए कि आपने प्लॉक देखे कि आपने तहसीर नहीं आप देखे को जवापने कहां है अनगर चीज़े देखे कि अपने प्रफार की अपने प्रफार के लिए कि अपने प्रफार के लिए कि कम से कम सीच है कि अपने प्रफार के लिए कि आपने प्रफार के लिएका से कि आपने प्रफार है